जै शहिदे प्रिय भर्त करों मैं आपकी गुरु मारुपणी आप सभी का बहुत वक्स वाकत करती हूं हमारे आज के इस कारिक्रम ये कारिक्रम जैसा कि आप जानते हैं हमारे शनी पीछ मंदिर 38,18 इस पटेल नगने दिली से अब आप सभी लोगों के लिए ने करके आते हैं और आप सभी इस कारिक्रम को देख करते हैं अपनी जानकारी में उप्रत्य करते हैं और जीवन उप्योगी वो ज्यान कराप्स करते हैं जिससे आप अपने जीवन को वहतर बना से आज हम जिस चॉपिक दे चर्चा करेंगे वो बहुत ही रोचक है बहुत दिशेश है कि आप ऐसा कौन सा को अपनी राशी के अपनी जीव में रखें जिससे कि लोग आपकी और आखुरश्रिक होने बहुत से लोग हम इसे ऐसे हैं जो दूसरे पर इंप्रेशन नहीं देप परता सामने वाला उनसे भावित नहीं होता जिसके कारण वो अपने जीवन में असफल होते हैं तो वहीं सफलता का राज में आपको बताने जा रही हो तो अंच तक मेरा इस वीडियो को आप देखते रहें और जिन लोगों ने ये चैनल आप तक सब्सक्राइब नहीं किया पडुरियों हमारे जैनल पर राशीफल पर पहर मि appliance की वायनिmmend tenta यहां वहां आज के सिसारी बताते हैं तो अपने इन का ब्रारंब आुछ की सितारी स्वा तो नहीं सब चाहते हैं त، कि चाहते हैं चाहते हैं जीवन में आगे पढ़े लेकिन आगे बढ़ने के लिए चा दोना बहुत आवशक है लोग आपसे आखरशक हो कि आपके बिजनस की तरफ आएं कि बहुत आवशक है तभी बिजनस आगे पड़ता है चाहे हम जॉब में हो जॉब में प्रमोशन चाहिए या आपको अपने कुलीक्स पर लिच आपको इंप्रेशन देना है अपने वर्कस में अपनी बॉस पी इंप्रेशन देना है तभी जॉब में तब ने फ्रेंग करते हैं । बैसें ही जिए में आप सबस Galate लेकिन जिन लोगों की जीवन में इस चीज की कमी है उनको एक बहुत ही अनुखा उपाई बताने जा रही हो और पर्खा हुआ उपाई आप कहींगे गुरुमा ऐसा कैसे संभव है जेव में फूल रखने से हमारी आपर्शन की शक्ति कैसे बढ़ सकते हैं लेकिन इस बिल्कुल संभव है आपका ध्यान इस बात पर जाना चाहूंगी चाचा नहिरी हमारी जवाल नहिरू साब उनके जेव में अपने हमीशा से दिवन में आगे बढ़ते जाएं दस्वी एवं बार्वी पास 15 से 25 साल तक की लड़कियों के लिए शनी बीट मंदिर 38 पटा 18 इस पटेल लगर नई दिली में गुरु रजनी शिशी जी और गुरुमा रुक्मनी जीत्वारा फ्री कंप्यूटर डिप्लोमा कोर्स कराया ज जाता है जहां सभी लड़कियों को मल्ती मीडिया वेब डिजाइनिंग और ग्राफिक डिजाइनिंग का फ्री दो साल एवं तीन साल का डिप्लोमा कोर्स पूरे दिन सिखाया जाता है जिसकी कीमत मार्किट में 5 लाख रुपे तक हैं लड़कियों को हर मईने हमारे मंदिर की ओर से स्कॉलर्शिप भी दी जाती है ताकि लड़कियां अपने पैरों पर खड़ी हो सके और एक सम्मान जनक नौकरी पासके एडमिशन्स के लिए संपर्क करें गुरुमा रुक्मनीजी तो चलिए बात करते हैं आपकी राशी के अनुसार कौन सा भूल आपको अपनी पॉकेट में जेब में रखना है जिससे कि लोग आपकी ऊपर आंकरश्रित होंगे आपके साथ देंगे आपकी और अट्रैक्ट होके आएंगे आपसे मुहित हो जाएगे चलिए बात करते हैं हैं हम धनु राशी अगर आपकी राशी है यानि कि संगिट है तो आपर ने अपनी जेब में गेने का जो पूल को होता है वो आपने रखना है लेकिन इस पूल को पहले आप मंतलित करेंगे किस मंतलित करेंगे वहने आपको बताने जारे गी से नोट करनेे टीए 108 बार इसक या आप किसी अच्छे काम के लिए जा रहे हैं या एसे किसी काम जहां पपलिक हैं लोगों को आप इंप्रेस करना चाहते हैं तो आप यह उपाई करके जाएं और इसमें सफ़ता आपको अश्य हिमें जो मंत्र आपने प्रयोग करना हैं वो आप नोट कर लीजिए सुबह उठके एक घी का दीपक जलाना है तुपती जलानी है और भगवान से प्रात्षना करने के उपरांध आपने गेने का जुक्ण होता है अपने सामने रखे इस जो मंत्र बतानी जा रहे ह। इससे आपने अब मंत्र करना है मंत्र इस प्रक्रार से आप इसे नूट कर लिए ओम नमो भगवते काम देवाय यस्यस्य द्रश्यों हवावी यस्च यस्च मम मुखम पश्यती तम तम मुर्यतू स्वाह इसे मैं बता रही हूं आप इसे नूट कर ले ओम नमो भगवते काम देवाय यस्यस्य द्रश्यों हवावी यस्च यस्च मम मुखम पश्यती तम तम मुर्यतू स्वाह इस मंत्र को 108 बार आपने पढ़ना है और उसके उपरांद आपने उस खूल को अपनी जेव में रखेना है उपर की जेव में रखे तो साधा अच्छा ह जली लोग आप रश्यत होंगे नहीं ऐसा कर सके तो आप पैंट की जेव में या नीचे की जेव में भी से रख सकते हैं साथ ही दूसरा सफलता का राज आपको बताने जा रही हो जीवन में यदि सफल होना है तो एक बात को आप हमेशा याद रखना दूसरों को सुना जो दोसरे आपके बारे क्क्या कहते हैं क्या सोचते हैं अगर आप यही सोचते रहेंगे यही समझते रहेंगे उससे हर्ट होते रहेंगे तो आप आप आए ने पढ़िएड़सका अगर आगे आपने बढ़ना है तो दूसरों की चिंता चोड़ दूसरे जो कहते हूं ने कहने दो आप अपने लक्ष में लगे रहो आप अपने लक्ष की ओर पढ़ते रहो और किसी की बार नस एक छोटी सी कहानी एक धारण आपको देती हूं एक ते में बहुत भड़ा गढ़ा था उसमें बहुत सारे मेंडक आसपास ठून रहे थे और दो मेंड़क महा पर नीचे इसमेंगर अब वो गहरा गढ़ा था वो उससे निकल नहीन पार रहे थे बार बार भार कूर कोशिश कर रहे ते उपर आने कि लेकिन जितने भी मेंडक आसपास गर्दे के थे वो सब कहने लगे कि अब तुम मर जाओ, अब तुम उपर नहीं आ सकते, गढ़्धा बहुत गेरा है, तुम रहने दो, तुम छोड़ो, अब तुम मर जाओ मेंडक दोनों ही कोशिश करते हैं उछलने लगे उपर आने कि किसी तरह से वह वापस उपर आ जाएं लेकिन गहरा था कर था मुश्किल हो रही वह जो आसपास मेंडक थे वह सारे चिल्ला चिल्ला के बार बार नहीं कहे जा रहे थे कि अब तुम्हारी मृत्यों किस्चित है तुम मरने वाले हो अब तुम बिलकुल उपर नहीं आ सकते हो यह गहरा है गठा विकार में तुम अपने आपको पश्ट दे रहे हो तुम कूद कूद के और जल्दी अपनी मृत्यों को बुला रहे हो इसलिए शांती से बैठ जो ऐसा सुनते सुनते जो एक मेंड़ था उस पर उपर किसी तरह हो आगया जब सारे मेंड़कों ने दिखा कि वह उपर फिर से आगया तो दूसरा तो वहीं मर गया है तो उसने पोछा कि अरे भिया हम चिला चिला कि तुझी कह रहे थे तुम मर जाएगा मत खूद तो तुने सुना क्यों ने उस मेंड़क ने कहा भईय तो जीवन में दूसरे क्या कहते हैं दूसरे आपकी बारे में क्या सूचते हैं इसकी चिंता छोड़ो अपनी लक्ष की ओर बढ़ो आंगे बढ़ते रहो एक दिन सफलता आपको अवश्य ही मिल चाहिए और उस सफलता में अगर लगता है कोई कमी नह रहे हैं आपके ग्रह आपका साथ नहीं देरे तो आप चुनिता मत करें आपकी गुरुमारुपनी आपके साथ हमेश्य है आप मुझे अपनी जनम कुर्ली लिखा सकते हैं उस जनम कुर्ली में अगर कोई भी बाधा आपकी ग्रहों की कारण आ रहे हैं तो हम उसे ठीक करेंगे और उसके उपाई सब्सक्राट अपने जीवन दें पिना उकावट आगी बंदे लिए आप मुझे अत्वा हमारी गुरुजी गुरुरुजी फिट सिशी जी से अपने जनम कुर्ली लिखा सकते हैं या जो राशी फ़ल देते हैं हमारे हां स्वामियाज जीडिशी जी उनसे भी आप जनम कु करें हर मंगलवार हर शर्णीवार को प्रशान वित्रण किया जाता है गरीबों के बीच में उसके लिए प्रयोग की जाते हैं और अपने सेवाओं में भी जुड़ सकते हैं और अपनी खुंडली दिखाने के माध्यम से आप इन सभी सेवाओं में भी सयोग कर सकते हैं आप सभी को अपना आशिरवाद देते हूं हर्वान आप सभी पर अपने प्रिपा बरसाएं रखें आप सभी अपनी जीवन में सक्सेस्फुल ह अगे बढ़ें यही मेरी इच्छा है यही मेरी कामना है यही मेरा अशिरवाद है जै शाहिए कर दो